जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। जो भी फ्रेंड्स ये क्वेश्चन को शेयर किए हैं उनके तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि इसमें कोई डेट, डिवीज़न या कैटेगरी कुछ भी मेंशन नहीं है, लेकिन जो भी है सी एन डब्ल्यू के लिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। तो चलिए इस सेशन में आप लोग का 56 नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे। ऑलरेडी 55 क्वेश्चन तक हो गया था। तो जैसे कि 56 क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं, the maximum permissible free slack in the draft gear in services. ये देखिए आप लोग का मैक्सिमम परमिसिबल फ्री स्लैक पूछ रहा है ड्राफ्ट गियर में, तो सर्विस के दौरान ये मैक्सिमम फ्री स्लैक कितना होगा, ये हो जाएगा आप लोग का 25 एम एम। नेक्स्ट चलते हैं, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हिंदी डे जो होता है ये आप लोग का कब मनाया जाता है? ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। इसी हिसाब से आप लोग का हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। ये बात भी जरूर याद रखें। ये क्वेश्चन सब घुमा फिरा के आ रहा है, वर्ल्ड हिंदी डे या हिंदी डे दोनों ही आप लोग का बराबर क्वेश्चन में आ रहा है। What is the thickness of the new anti rotation lug in CBC operating rod? ये देखिए यहीं पर आप लोग का जो सीबीसी ऑपरेटिंग हैंडल में आप लोग का सीबीसी ऑपरेटिंग रॉड में पूछ रहा है कि आप लोग का न्यू एंटी रोटेशन लॉक का यहीं पर थिकनेस कितना होता है, तो ये आप लोग का हो जाएगा 16 एम एम। ऑप्शन सी के साथ चलिए नेक्स्ट चलते हैं, the axle load of box B C X B R H wagon. यहीं पर आप लोग का जो बॉक्स बी सी एक्स और बी आर एच वागन चलता था तो इसका एक्सेल लोड पूछा है, जो कि एक्सेल लोड इसका 20.32 टन होता था, जो कि अभी यूज नहीं हो रहा है। नेक्स्ट चलते हैं, recently international camel festival was started in which city of India. ये देखिए आप लोग का इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल ये आप लोग का राजस्थान में ही हुआ है, लेकिन कौन सा सिटी में हुआ है, तो ये आप लोग का बीकानेर में ये आप लोग का फेस्टिवल 12 से 14 जनवरी के बीच हुआ है। इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल बीकानेर में 12 टू 14 जनवरी, जनवरी में आप लोग का 12 से 14 के बीच में बीकानेर में इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल आयोजन हुआ था।
After RDSO recommendation what material is used, what material in used BVG brake van in place of wood dust bag. ये देखिए आप लोग का वुड डस्ट बैग के बदले बीवीजी ब्रेक वैन में आरडीएसओ रिकमेंडेशन के बाद क्या यूज हो रहा है, तो ये आप लोग का हो जाएगा ग्लास वूल हो जाएगा। ऑप्शन ए के साथ चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which car among the following speed option given below is the fastest. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि आप लोग का जो कार है कौन सा कार का स्पीड यहीं पर सबसे ज़्यादा है, फास्टेस्ट है। तो यहीं पर देखिए ऑप्शन आप लोग का जैसे कि के एम पी एच में दिया है, मीटर पर सेकंड में दिया है, मीटर पर मिनट अलग अलग के हिसाब से दिया है। तो यहीं पर आप लोग देखिए 90 के एम पी एच हो गया, एक स्पीड दे दिया कार का, दूसरा कार का दे दिया 25 मीटर पर सेकंड। तो 25 मीटर पर सेकंड को कन्वर्ट करेंगे के एम पी एच में, किलोमीटर पर आवर, तो ये भी आप लोग का हो जाएगा 90 के एम पी एच हो जाएगा या 90 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। इसी हिसाब से ये देखिए 1500 मीटर पर मिनट, इसको भी कन्वर्ट कर देंगे तो ये भी आप लोग का 90 के एम पी एच हो जाएगा। आप लोग सभी कार का स्पीड को किलोमीटर प्रति आवर प्रति घंटा के हिसाब से कन्वर्ट कर दीजिए। लास्ट में देखिए 100 आप लोग का के एम पी एच हो गया, 100 किलोमीटर पर आवर हो गया। तो यही आप लोग का जो चौथा ऑप्शन है, यही कार का स्पीड आप लोग का सबसे ज़्यादा है, फास्टेस्ट है। तो यहीं पर आप लोग ऑप्शन डी के साथ चलिए। Which bogie are provided for higher passenger riding index comfort. यहीं पर देखिए कौन सा टाइप का बॉगी में आप लोग को सबसे ज़्यादा राइडिंग इंडेक्स कंफर्ट मिलता है, सबसे ज़्यादा आरामदायक मिलता है। तो यहीं पर आप लोग देखेंगे तो लास्ट ऑप्शन देखिए, यहीं पर आप लोग का जो फियाट बोगी है, फियाट बोगी में ही आप लोग का एल एच बी कोच में फियाट बोगी यूज होता है, एल एच बी कोच में आप लोग का फियाट बोगी यूज होता है और इसी में ही सबसे ज़्यादा आप लोग को, अ, कंफर्ट मिलता है, आप लोग का हायर, अ, राइडिंग इंडेक्स कंफर्टनेस मिलता है, याद रखिए। Rigid wheel base of L H B coach is, L H B coach का रिजिड व्हील बेस यहीं पर पूछा है, जो कि आप लोग का 2560 एम एम है। इसी हिसाब से आप लोग थोड़ा डाटा देख सकते हैं जो कि आप लोग का रिपीटेडली आ रहा है एल एच बी कोच के लिए 2560 एम एम।
आईसीएफ कोच के लिए, आईसीएफ कोच के लिए 2896। इसी हिसाब से आप लोग का गुड्स के लिए देख लीजिए, गुड्स या आप लोग का वागन में 2000 एम एम और आप लोग का वंदे भारत ट्रेन में, वंदे भारत ट्रेन में सत्ताईस सौ एम एम व्हील बेस। तो ये सब आप लोग का क्वेश्चन बराबर रिपीटेडली आ रहा है, बढ़िया से याद रखिए। When brake is manually released by QRV, which pressure will vent out? जब भी हम लोग मैनुअली रिलीज करेंगे QRV से, देखिए डीवी हैंडल आप लोग डीवी के पास नीचे में, डीवी हैंडल के बगल में नीचे पर्सन में QRV रहता है, क्विक रिलीज वाल्व, उसी से अगर मैनुअली रिलीज करेंगे तो आप लोग का सीआर का प्रेशर यहाँ पर क्या होगा, ये आप लोग का वेंट आउट हो जाएगा। ऑप्शन डी के साथ चलिए, कंट्रोल रिजर्वर का प्रेशर वेंट आउट होगा, निकल जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, what is the colour code of C group coil spring. C group coil spring के लिए क्या कलर कोड होगा, जैसे कि आप लोग का ए, ए ग्रुप, बी ग्रुप और C group coil spring categorise किया गया, इसके लिए कलर कोड है ए फॉर आप लोग का वाई हो जाता है, वाई बी और जी, ये याद रखिए Y B G, Y for yellow, A group के लिए येलो, बी ग्रुप के लिए आप लोग का ब्लू और ऑक्सफोर्ड ब्लू, और सी ग्रुप के लिए ग्रीन होता है। तो यहीं पर सी ग्रुप का पूछा है, जो कि आप लोग का ऑप्शन सी में है ग्रीन, यही होगा colour code of C group coil spring green होगा। Distance between the control rod head and the barrel on the S A B named as, ये देखिए आप लोग का कंट्रोल रॉड हेड और बैरल फेस के बीच में जो डिस्टेंस होता है बराबर ये रिपीटेड हो रहा है, जो कि ए डायमेंशन बोल के जानते हैं। तो आप लोग का मैक्सिमम वागन में देखिए ये आप लोग का seventy plus two minus zero M M होता है, लेकिन आप लोग का B O B R N जो हुपर वागन है, B O B R N, ये हुपर वागन में इसका थोड़ा अलग हो जाता है, ये twenty seven plus two minus zero M M हो जाता है, इसको भी याद रखिए। What is the time relaxation of period has been given to empty box wagon for returning P O H. ये देखिए आप लोग का एक रिटर्न डेट होता है, तो पकड़ लीजिए रिटर्न डेट आप लोग का वन बाय ट्वेंटी फोर है। इसका मतलब आप लोग का 2024 महीना का जनवरी महीना का आखिर तक, लास्ट डेट है 31 तारीख तक ये आप लोग का वर्कशॉप रिटर्न हो जाना चाहिए, वर्कशॉप चला जाना चाहिए पीओच के लिए। लेकिन ये अगर एम्प्टी कंडीशन में आप लोग का है तो एक महीना पहले इसको भेज सकते हैं। तो ये आप लोग का अगर एम्प्टी बॉक्स वागन है तो रिटर्निंग पीओच के लिए, पीओच के लिए रिटर्न ये हो सकता है बिफोर थर्टी डेज। तो ऑप्शन आप लोग सी के साथ चलिए, आप लोग बिफोर आप लोग का रिटर्न डेट से पहले तीस दिन पहले इसको व्हाट्सअप भेज सकते हैं बॉक्स वागन होने से। What is the new thickness of draft key in ICF coach? ICF coach में जो ड्राफ्ट की यूज हो रहा है उसका नया थिकनेस पूछ रहा है, तो इसका नया थिकनेस कितना हो जाएगा, ये थर्टी सिक्स एम एम हो जाएगा। Maximum riding index of L H B coach, L H B coach का मैक्सिमम राइडिंग इंडेक्स पूछा है जो कि आप लोग का टू पॉइंट सेवन फाइव है। इसका जो रेंज होता है टू पॉइंट फाइव से two point seven five, two point five minimum है और ये आप लोग का मैक्सिमम है टू पॉइंट सेवन फाइव। ये है आप लोग का maximum riding index L H B coach के लिए। For goods train maximum buffer height from rail level, goods train के लिए वागन के लिए मैक्सिमम बफर हाइट पूछ रहा है जो कि आप लोग का एम्प्टी कंडीशन में मैक्सिमम रहेगा जो कि ग्यारह सौ पाँच एम एम है मैक्सिमम। उसी हिसाब से मिनिमम अगर पूछा होता, मिनिमम लोडेड कंडीशन में मिनिमम मिलता है जो कि हज़ार तीस एम एम होता है, ये भी याद रखिए। For testing DV the time required for brake cylinder draining from three point eight to zero point four K G per centimetre square. ये देखिए यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है, जब भी डीवी टेस्टिंग करेंगे तो ब्रेक सिलेंडर जो ड्रेन होगा, रिलीज होगा 3.8 से 0.4 के जी पर सेंटीमीटर तक आप लोग का प्रेशर रिलीज हो जाएगा। तो यहीं पर इनडायरेक्टली आप लोग को रिलीजिंग टाइम पूछ रहा है, ऑप्शन दे के पता चल रहा है यहीं पर कि ये goods related wagon related question है। ये आप लोग का गुड्स या वागन का रिलीजिंग टाइम पूछा है, रिलीजिंग टाइम यहीं पर पूछा है। क्वेश्चन देख के ही आप लोग को समझना पड़ेगा कि एप्लीकेशन टाइम पूछा है या रिलीजिंग टाइम पूछा है। तो यहीं पर आप लोग का क्या हो जाएगा, यहीं पर आप लोग का रिलीजिंग टाइम जो है ये देखिए ऑप्शन सी में है पैंतालीस से साठ सेकेंड। इसी हिसाब से अगर एप्लीकेशन टाइम आप लोग का वागन के लिए पूछेगा जो कि सिंगल पाइप सिस्टम में अठारह से तीस सेकेंड होता है, इसको आप लोग याद रखिए। और इसका रिलीजिंग टाइम तो यही आप लोग का ऑप्शन सी में है, रिलीजिंग टाइम यहीं पर पूछा है जो कि पैंतालीस से साठ सेकंड है।
Length over body of L H B coaches, ये देखिए एल एच बी कोच में लेंथ ओवर बॉडी, बॉडी से body, end body to end body, जो कि आप लोग का देखिए तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम होता है। और आप लोग का लेंथ ओवर बफर या इसको लेंथ ओवर कपलर बोर्ड बोल सकते हैं, या आप लोग का यहीं पर लेंथ ओवर सीबीसी बोल सकते हैं। तो यहीं पर आप लोग का एल एच बी कोच है, तो यहीं पर लेंथ ओवर कपलर या लेंथ ओवर आप लोग का सीबीसी कितना होगा, चौबीस हज़ार एम एम हो जाएगा। याद रखिए। What is the condemning free height of the E M pad in caisson trolley. Elastomeric pad जो होता है, ई एम पैड का फुल फॉर्म होता है इलास्टोमेरिक पैड, जो कि आप लोग का एडाप्टर के ऊपर ई एम पैड लगता है केसनअप ट्रॉली में। तो इसका नया कंडीशन में कितना होता है, नया कंडीशन और कंडमिंग कंडीशन दोनों जानना चाहिए। तो नया में 46 आप लोग का एम एम हो जाएगा और कंडमिंग होने से आप लोग का 42 एम एम हो जाएगा। तो यहीं पर आप लोग का फ्री हाइट पूछा है कंडमिंग कंडीशन के लिए, तो ये, ये हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन डी के साथ चलिए 42 एम एम। नेक्स्ट चलते हैं, carrying capacity E C C of boxen H L wagon. Boxen H L wagon का यहीं पर कैरिंग कैपेसिटी आप लोग का पूछा है, वहन क्षमता पूछा है, जो कि 71 टन है। तो इसका आप लोग टी आर भी मालूम होना चाहिए। बक्सन एच एल का टी आर देखिए, टी आर कंडीशन खाली कंडीशन में वजन कितना है, 20.6 टन। इसका कैरिंग कैपेसिटी वहन क्षमता जो है 71 टन है। तो आप लोग का ग्रॉस लोड कितना हो जाएगा, ग्रॉस लोड हो जाएगा दोनों को मिला देने से 91.6 टन हो जाएगा। Dart collector should be clean within, देखिए डार्ट कलेक्टर आप लोग का कब क्लीन करना है, ये आप लोग का गुड्स के लिए क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा at the time of R O H. इसको आप लोग का डार्ट कलेक्टर को क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। ब्रॉड गेज ट्रैक गेज, ये देखिए आप लोग का ब्रॉड गेज के बारे में पूछा है, तो ब्रॉड गेज का डिस्टेंस पूछा है, तो ये कितना हो जाएगा one six seven six M M, जो कि ऑप्शन ए में है। तो इसका भी थोड़ा डाटा आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि आप लोग का अलग-अलग गेज का अलग-अलग आप लोग का डायमेंशन रहता है, डिस्टेंस रहता है, तो ये भी थोड़ा जानना जैसे भी ज़रूरी है। जैसे कि आप लोग का ब्रॉड गेज हो गया, ब्रॉड गेज में one six seven six M M उसका डिस्टेंस, उसी हिसाब से मीटर गेज होने से 1 मीटर या हज़ार एम एम, इसी हिसाब से नैरो गेज, नैरो गेज जो है दो प्रकार का नैरो गेज यूज होता है, एक तो छः सौ दस एम एम वाला और एक यूज होता है seven sixty two M M. दो प्रकार का नैरो गेज यूज होता है, इसको भी याद रखिए। What type of joint for F P and B P, B P और एफ पी में जो जॉइंट होता है वो फ्लैंज जॉइंट होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। With what pressure of air twin pipe system works, ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है जो ऑक्सिलरी रिजर्वर ट्विन पाइप में, ट्विन पाइप सिस्टम में, ट्विन पाइप सिस्टम जैसे कि आईसीएफ कोच में ट्विन पाइप सिस्टम यूज हो रहा है, तो आप लोग का, अ, कौन सा प्रेशर से एयर वर्क्स करता है, तो एफपी का प्रेशर ट्विन पाइप सिस्टम में एफपी का प्रेशर एयर को जाता है, याद रखिए। और उसी हिसाब से सिंगल पाइप अगर होगा, सिंगल पाइप जो कि वागन में यूज होता है, तो सिंगल पाइप का कंडीशन में आप लोग का बीपी प्रेशर आप लोग का एयर को चार्ज करेगा, ये भी ज़रूर आप लोग याद रखें। तो यहीं पर ट्विन पाइप का सिस्टम में पूछा है, तो यहीं पर आप लोग का हो जाएगा एफपी प्रेशर के माध्यम से ये चार्ज होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। How many zones are in CBC knuckle, CBC knuckle में कितना जोन होता है? चार जोन होता है। Repeated question. Free height of high capacity parcel van bolster coil spring, ये देखिए आप लोग का वीपीएच के लिए बोला है, VPH very high capacity parcel van के लिए फ्री हाइट पूछा है, जो कि आप लोग का 393 एम एम है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। Enhance braking load of draw gear and screw coupling, ये देखिए यहीं पर पूछा है आप लोग का एनहांस ब्रेकिंग लोड पूछा है आप लोग का ड्रॉ गियर और स्क्रू कपलिंग के लिए, जो कि 130 टन है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। What type of draw gear is used in brake van goods, ये देखिए ब्रेक वैन गुड्स में जो कि अभी यूज नहीं हो रहा है बीबीजी ब्रेक वैन, तो ये बीबीजी ब्रेक वैन में स्क्रू कपलिंग होता था। बीबीजी जो ब्रेक वैन है इसमें स्क्रू कपलिंग होता था। What is the diameter of branch pipe attach to PEAV, आप लोग का बीपी पाइप से जो ब्रांच जाता है पीईएवी के तरफ, आप लोग का मेन बीपी पाइप से जो ब्रांच होता है आप लोग का पीईएवी के लिए पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व के लिए जो आप लोग का ब्रांच होता है, ये ब्रांच आप लोग का कितना एम एम का होता है ये ब्रांच पाइप, ये 20 एम एम का होता है, याद रखिए। और आप लोग का यहीं से जो ब्रांच निकलेगा आप लोग का पीएसडी के लिए PEASD passenger emergency alarm signal device, ये जो ब्रांच होगा ये ब्रांच पाइप आप लोग का 10 एम एम का होगा, तो ये भी आप लोग याद रखिए।
In 16 car Vande Bharat train how many pantographs are provided. आप लोग का 16 कार का वंदे भारत एक स्टैंडर्ड रैक होता है, वंदे भारत स्टैंडर्ड रैक, इसमें आप लोग का 4 यूनिट रहता है। एक यूनिट में 4 कोच हो जाता है, एक यूनिट में 4 कार या 4 कोच। इसी हिसाब से आप लोग का वंदे भारत स्टैंडर्ड रैक में 16 कार होता है या 16 कोच होता है। इसमें आप लोग का हर एक यूनिट में एक एक टीसी रहता है, ट्रेलर कोच रहता है, टीसी ट्रेलर कोच, और ट्रेलर कोच में ही आप लोग का पेंटोग्राफ इंस्टॉल होता है, पेंटो या पेंटोग्राफ ये इंस्टॉल होता है, याद रखिए। तो यहीं पर आप लोग का 4 बेसिक यूनिट में 4 आप लोग का टीसी कोच में 4 के संख्या में पेंटोग्राफ रहेगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए। राजभाषा अधिनियम की धारा 3(3 कब से लागू हुआ? राजभाषा जो अधिनियम है, ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट, ये इसका आप लोग का धारा 3(3 कब से लागू हुआ? ये लागू हुआ आप लोग का 26 जनवरी 1965 से लागू हुआ है। ये लागू हुआ है 26 जनवरी 1965 को लागू हुआ है, 26 जनवरी 1965। तो इसमें आप लोग का जो भी आप लोग का सामान्य आदेश हो गया, अधिसूचना हो गया, संविदा हो गया, नोटिस हो गया, टेंडर फॉर्म हो गया, ये अनिवार्य रूप से द्विभाषी में जारी होना चाहिए। आप लोग का हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में द्विभाषी में ही सामान्य आदेश हो गया, अधिसूचना हो गया, संविदा, नोटिस, टेंडर फॉर्म वगैरह, ये सब द्विभाषी दो भाषा में ही आप लोग का जारी होना चाहिए। ये सेक्शन 3(3 बोलता है ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट, राजभाषा अधिनियम धारा 3(3 यही कहलाता है। The control reservoir is mounted on the other face of, आप लोग का ये देखिए, ये आप लोग का हो गया कॉमन पाइप ब्रैकेट। तो एक फेस में आप लोग का डीवी इंस्टॉल होगा और आप लोग का दूसरा फेस में सीआर इंस्टॉल होगा। ये आप लोग नहीं जानते हैं तो इसको देख लीजिए थोड़ा। तो आप लोग का कॉमन पाइप ब्रैकेट में एक फेस में एक बाजू में डीवी इंस्टॉल होगा, दूसरा तरफ आप लोग का सीआर इंस्टॉल होता है। तो यहीं पर देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है आप लोग का, the control reservoir is mounted on the other face of, other face of किसका, other face of common pipe bracket. Common pipe bracket का दूसरा फेस में, दूसरा बाजू में आप लोग का कंट्रोल रिजर्वर रहेगा। तो ये कॉमन पाइप ब्रैकेट का दूसरा बाजू में सीआर रहेगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। रेल मंत्री राजभाषा रदक, रजत पदक पुरस्कार राशि क्या है? ये देखिए रेल मंत्री जो राजभाषा आप लोग का सिल्वर मेडल जो दिया जाता है, रजत पदक पुरस्कार दिया जाता है, तो इसका राशि क्या होता है? इसका राशि आप लोग का होता है ये भी देखिए क्वेश्चन आप लोग का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी आप लोग को याद रखना पड़ेगा। तो इसका आप लोग का जो राशि दिया जाता है, जो अवार्ड पुरस्कार राशि होता है, ये आठ हज़ार का होता है। ऑप्शन आप लोग ए के साथ चलिए, जिसमें कि ये अवार्ड जो दिया जाता है आप लोग का वरिष्ठ अधिकारियों को दिया जाता है, वरिष्ठ अधि-, अधिकारियों का कैटेगरी में दिया जाता है, जो कि आप लोग का तीस के संख्या में दिया जाता है। तीस नंबर आप लोग का रेल मंत्री राजभाषा रजत पदक पुरस्कार तीस के संख्या में दिया जाता है, याद रखिए। तो इसमें आप लोग का सिल्वर मेडल दिया जाएगा, सिल्वर मेडल दिया जाएगा, प्लस इसमें आप लोग को आठ हज़ार का राशि दिया जाएगा, प्लस आप लोग को प्रशस्ति पत्र सर्टिफिकेट एक दिया जाएगा। Average acceleration for Vande Bharat from zero point four zero K M P H, zero to forty K M P H is, यहीं पर पूछ रहा है आप लोग का एवरेज एक्सेलरेशन पूछ रहा है, त्वरण पूछ रहा है आप लोग का एवरेज त्वरण वंदे भारत ट्रेन में जीरो स्पीड से फोर्टी के एम पी एच तक आने तक आप लोग का ये एवरेज ये कितना आप लोग का एक्सेलरेशन या त्वरण होना चाहिए, ये zero point seven more than zero point seven ये होना चाहिए आप लोग का त्वरण जो है zero point seven metre per second square, इतना एक्सेलरेशन होना चाहिए, त्वरण होना चाहिए आप लोग का। किससे, जीरो स्पीड से फोर्टी के एम पी एच आने तक, चालीस के स्पीड आप लोग का आने तक यही acceleration zero point seven metre per second square acceleration चाहिए। तो जैसे कि आप लोग का यहीं पर आप लोग का जो स्पीड है, आप लोग का जो हंड्रेड के एम पी एच का स्पीड आने तक आप लोग का हंड्रेड के एम पी एच ये स्पीड आने के लिए आप लोग का टाइम जो लगता है फिफ्टी टू सेकेंड लगता है, और आप लोग का one thirty K M P H speed attain करने के लिए, अचीव करने के लिए आप लोग का वन थर्टी के एम पी एच से वन सिक्सटी के एम पी एच, एक सौ तीस से आप लोग का एक सौ साठ स्पीड आने के लिए आप लोग का यहीं पर एक सौ, सॉरी फ्रेंड्स, यहीं पर आप लोग का एक सौ, आप लोग का देखिए सौ के एम पी एच का आप लोग का स्पीड आने के लिए, सौ के एम पी एच का स्पीड आने के लिए फिफ्टी टू सेकंड चाहिए। उसी हिसाब से आप लोग का मैक्सिमम जो है एक सौ साठ के एम पी एच का स्पीड आने के लिए 130 सेकंड चाहिए। इतना स्पीड में, इतना आप लोग का एक्सेलरेशन में इसका स्पीड बढ़ता है। तो याद रखिए आप लोग का 100 के एम पी एच का स्पीड अचीव करने के लिए ओनली 52 सेकंड चाहिए और मैक्सिमम आप लोग का 160 के एम पी एच आप लोग का स्पीड अचीव करने के लिए 130 सेकंड चाहिए। ये भी आप लोग याद रखिए। What is the maximum difference in the, uh, diameter of the wheel in one axle during turning. जब भी देखिए व्हील चेंज करेंगे उसमें टर्निंग होगा, टर्निंग होने के लिए आप लोग का व्हील डायर डिफरेंस आप लोग को मालूम होना चाहिए। तो एक एक्सेल में पूछा है तो कोचिंग के लिए हो या वागन के लिए, एक एक्सेल में आप लोग का जो व्हील मैक्सिमम डायर डिफरेंस आप लोग को चाहिए जीरो पॉइंट फाइव एम एम चाहिए, या इधर कोच हो या वागन, आप लोग का सेम एक्सेल में पूछा है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Types of centre pivot used in Buxton H L wagon. Buxton H L wagon में किस टाइप का आप लोग का सेंटर पिवट यूज होता है? तो ये यूज होता है फ्लैट टाइप का यूज होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। The lowest wheel diameter permitted by workshop for Buxton wagon. ये देखिए जो लोएस्ट व्हील डायमीटर आप लोग का परमिट करता है वर्कशॉप बक्स, वो भी बक्सन वागन के लिए, जो कि नौ सौ उन्नीस एम एम, इससे नीचे परमिट करेगा नहीं। The diameter of ball in the internal ball valve of angle cock. देखिए यहीं पर पूछ रहा है the diameter of ball in internal ball valve. Internal ball valve में आप लोग का डायमीटर पूछा है एंगल कक में जो आप लोग का बॉल यूज होता है इसका इंटरनल बॉल वाल्व का डायमीटर पूछा है, जो कि आप लोग इसका कमेंट्स में बताइए क्या होगा। 93 का आप लोग कमेंट्स में बताइए इसका आंसर क्या होगा friends. What is the maximum speed of the Vande Bharat Express. Vande Bharat Express का मैक्सिमम यहीं पर स्पीड पूछा है, तो मैक्सिमम स्पीड इसका क्या होता है? इसका मैक्सिमम स्पीड 160 के एम पी एच होता है, लेकिन अभी ट्रैक पैरामीटर्स के चलते मैक्सिमम आप लोग का 130 के एम पी एच में ही चल रहा है, ये भी ज़रूर याद रखें। In W G A C C W, W G A C C N coaches the crown clearance between the axle box crown and the bogie frame. यहीं पर आप लोग का ए सी टू टायर और ए सी थ्री टायर कोचेस के लिए पूछा है, क्राउन क्लियरेंस पूछा है, मतलब आप लोग का ए क्लियरेंस पूछा है, तो ये कितना होना चाहिए ए सी टू टायर और ए सी थ्री टायर के लिए, तो ये आप लोग का 27 कितना होना है, ये देखिए ये हो जाएगा आप लोग का 27 plus, plus, three minus zero twenty seven आप लोग का ऑप्शन देखिए, हाँ ऑप्शन सी के साथ चलिए, ये हो जाएगा आप लोग का ए क्लियरेंस हो जाएगा, या इसको क्राउन क्लियरेंस भी बोला जाता है। तो आप लोग का ए सी टू टायर और ए सी थ्री टायर के लिए यही आप लोग का हो जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। New design feature of L H B coach having speed of 160 K M P H upgradable up to, ये देखिए एल एच बी कोच में पूछ रहा है कि जो मैक्सिमम स्पीड 160 के एम पी एच है उसको कितना तक अपग्रेड कर सकते हैं, उसको 200 के एम पी एच तक अपग्रेड कर सकते हैं। Height over roof of L H B coach, देखिए आप लोग का हाइट ओवर रूफ पूछा है तो एल एच बी कोच के लिए ये कितना होता है, ये आप लोग का 4039 एम होता है, याद रखिए। ऑप्शन ए के साथ चलिए। As per new wagon numbering scheme first two digit will indicate, नया वागन नंबरिंग जो कोड होता है इसमें टोटल 11 डिजिट होता है, याद रखिए। ये बार बार आप लोग का रिपीट हो रहा है, बढ़िया से समझ आप लोग समझ गए होंगे, अब इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करना है। तो पहला जो डिजिट होता है ये टाइप्स ऑफ वागन को दर्शाता है। Which one of the following rivers originates in Brahmagiri range of Western Ghat, ये आप लोग का ब्रह्मगिरी रेंज जो है वेस्टर्न घाट में, यहीं से आप लोग का कौन सा नदी आप लोग का जो रिवर है ओरिजिनेट हुआ है, उत्पन्न हुआ है, तो ये है आप लोग का कावेरी है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। What do you mean by P M E, यहीं पर आप लोग का पी एम ई के लिए पूछा है, तो आप, आप लोग का मैकेनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये देखिए, ये आप लोग का पीरियोडिकल मेंटेनेंस एग्जामिनेशन लीजिए, ऑप्शन सी के साथ चलिए। कट ऑफ एंगल का can be fitted to, cut off angle का बोथ आप लोग का एफ पी में फिट होता है, बी पी में फिट होता है, तो B P and F P both हो जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। When 0.353535 ये अगर कंटिन्यू हो रहा है is converted to fraction what will be result, तो इसको हम लोग जैसे 0.35 रिपीट हो रहा है, 35 35 रिपीट हो रहा है, यही केस में इसको हम लोग 0.35 बार बोल के बोलते हैं। तो इसका आप लोग का जो वैल्यू होता है 35/99 होता है। तो यहीं पर इसी तरीके का आप लोग मैथ देखे होंगे या पढ़े होंगे ज़रूर। तो यहीं पर ऑप्शन आप लोग का देखिए क्या हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन आप लोग देखिए, ऑप्शन में चलिए, ये ऑप्शन इसका सही बैठ रहा है।
In air brake end to end rakes after intensive examination validity of BPC remains up to. जब भी end to end intensive examination करते हैं इसका बीपीसी का वैलिडिटी कहाँ तक रहता है? डेस्टिनेशन पॉइंट तक रहता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। A dimension of the passenger train non AC coach, A dimension पूछा है तो जैसे कि आप लोग का यहीं पर ए डायमेंशन जो पूछा है तो नॉन एसी कोच के लिए पूछा है sixteen plus two minus zero M M. Option B के साथ चलिए। जैसे कि यहीं पर आप लोग का एसी कोच के लिए पूछ दिया या हाई स्पीड के लिए क्वेश्चन आता है, हाई स्पीड कोच ये के लिए आप लोग का ए डायमेंशन ये एग्जाम में आ रहा है, आता है, तो ये भी आप लोग को याद रखिए। ये होता है twenty two plus two minus zero M M. तो आप लोग का नॉन एसी के लिए सोलह plus two minus zero M M होता है और एसी के लिए twenty two plus two minus zero M M या हाई स्पीड कोच के लिए यही आप लोग का twenty two plus two minus zero M M होता है, ये भी याद रखिए। What is the maximum buffer plunger stroke in M M? Maximum buffer plunger stroke पूछा है आईसीएफ कोच के लिए one twenty seven M M. Which type of suspension are used in double acting telescopic type shock absorber? ये देखिए आप लोग का जो डबल एक्टिंग टेलीस्कोपिक जो वर्टिकल शॉक ऑब्जर्वर ये कहाँ फिट होता है? ये आप लोग का सेकेंडरी सस्पेंशन में वर्टिकल शॉक ऑब्जर्वर ये जो होता है double acting telescopic type shock absorber होता है। तो आप लोग का एसी कोच के लिए, जिसे एसी कोच आप लोग इसमें जो वर्टिकल शॉक ऑब्जर्वर यूज करते हैं ये नौ सौ के जी फोर्स का होता है, नौ सौ के जी एफ के जी फोर्स का। इसी हिसाब से नॉन एसी कोच में छः सौ के जी एफ का यूज होता है, छः सौ के जी फोर्स का, ये भी याद रखिए। यही कैपेसिटी का vertical shock absorber ICF coach का एसी नॉन एसी कोच में यूज होता है। मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार योजना के अंतर्गत द्वितीय पुरस्कार के रूप में कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो मैं मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार जो होता है ये आप, आप लोग का काव्य कविता संकलन के लिए दिया जाता है, पोइट्री के लिए दिया जाता है, पोएम के लिए दिया जाता है। तो मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार के लिए यहीं पर आप लोग का फास्ट जो प्राइज होता है ये जानना चाहिए। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आप लोग को ये याद रख लीजिए ताकि आप लोग आसानी से इसको जान पाएंगे। तो फर्स्ट प्राइज जो होता है ये बीस हज़ार का होता है, सेकंड प्राइज दस हज़ार का और आप लोग का थर्ड प्राइज जो होता है ये सात हज़ार का राशि दिया जाता है। तो इस देखिए ऑप्शन में चलते हैं, यहीं पर आप लोग का सेकंड द्वितीय पुरस्कार के लिए पूछा है, सेकंड प्राइज के लिए पूछा है, जो कि दस हज़ार राशि दिया जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए नेक्स्ट चलते हैं। In emergency application the brake cylinder pressure rises from zero to three point six K G per centimetre square. तो यहीं पर आप लोग का देखिए क्वेश्चन अगर सही ढंग से पढ़ेंगे तो ब्रेक सिलेंडर प्रेशर जीरो से three point six K G per centimetre square में आएगा। इसका मतलब यहीं पर आप लोग को एप्लीकेशन टाइम पूछा है, एप्लीकेशन टाइम पूछा है। तो आप लोग पहले ऑप्शन में चलिए, तो ऑप्शन में चल के देख रहे हैं कि ये आप लोग का कोचिंग केस में पूछा है, कोच का केस में पूछा है, कोचिंग ट्रेन के लिए पूछा है। तो यहीं पर क्या हो जाएगा, तीन से पाँच सेकंड होता है एप्लीकेशन टाइम, याद रखिए। उसी हिसाब से ये भी याद रखिए, पंद्रह से बीस सेकंड जो होता है ये रिलीजिंग टाइम होता है। तो आप लोग ऑप्शन एक सौ आठ का सी के साथ चलिए। Where was the Vande Bharat Express manufactured? Vande Bharat Express कहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, कहाँ पर ये प्रोडक्शन इसका हो रहा है, ये आप लोग का ICF integral coach factory Perambur Chennai में। ऑप्शन आप लोग बी के साथ चलिए। तो इसका डिजाइन कौन किया है, ये भी क्वेश्चन देखिए आया हुआ है। तो वंदे भारत ट्रेन का डिजाइन कौन किया है, इसको किया है आर डी एस ओ। यहीं पर कंफ्यूजन नहीं होना है, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा rail design and standard organisation. इसको आर डी एस ओ design किया हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं, संघ की राजभाषा हिंदी का स्वर्ण जयंती कब मनाया गया? ये देखिए संघ की राजभाषा का हिंदी का स्वर्ण जयंती जो है 2003 में मनाया गया है, वर्ष 2003 में। तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर ये जो आप लोग का क्वेश्चन आंसर सेशन था, आप लोग का जो भी फ्रेंड्स इसको शेयर किए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आप लोग के पास कुछ भी क्वेश्चन है तो आप लोग सॉल्व करवाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो ज़रूर व्हाट्सअप करें। व्हाट्सअप नंबर आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं, double nine three seven four five double eight four nine, इसमें आप लोग व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक्स कीजिए, अपना फ्रेंड सर्किल में इसको शेयर कीजिए। तो ऐसे ही जानकारी वीडियो लेके आपके सामने फिर हाजिर होंगे। नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद दोस्तों।